वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि excel में area of circle कैसे फाइंड करते हैं। Area of circle का फार्मूला आता है पाई आर स्क्वायर, और आर स्क्वायर लिखना भी मैं आपको सिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि पाई की वैल्यू होती है 3.14। यहाँ पर सबसे पहले फार्मूला लिखने के लिए हम इक्वल टू का बटन प्रेस करते हैं, फिर मैं लिखता हूँ 3.14, ये पाई की वैल्यू है। इसको मल्टीप्लाई करना है पाई आर स्क्वायर के साथ, तो आर की जो वैल्यू है रेडियस की जो है वो ये है। यहाँ पर मैं क्लिक कर दूँगा और फिर उसके बाद रेज टू दी पावर वाला बटन आपने shift plus six main keyboard में प्रेस करना है, ऊपर पावर में 2 लिख देना है, एंटर आप प्रेस करेंगे तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। ये इसका एरिया है। फार्मूला मैंने आपको लिखने का तरीका बता दिया। अब ये फिल हैंडल है, इसे आपने इस तरह से ड्रैग कर लेना है, सारी लाइनों का जो है वो area of circle आ जाएगा, सारे रेडियस जो दिए गए हैं यहाँ पर। अ, अ, लिखने का जो तरीका है रेज टू दी पावर, वो शिफ्ट के साथ मेन कीबोर्ड में आपने 6 का बटन प्रेस करना है।